हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे English NCERT class six का चैप्टर फिफ्थ, जिसका नाम है Tansen. You may have heard the name of Tansen, the greatest musician our country has produced. आपने नाम सुना होगा तानसेन का, जो हमारे देश के सबसे ज़्यादा बड़े गायक माने जाते हैं। A singer called Mukundan Mishra and his wife lived in Behat near Gwalior. एक गायक थे जिनका नाम था मुकुंदन मिश्रा और उनकी पत्नी ग्वालियर के पास एक जगह है बेहात, वहाँ पर रहते थे। Tansen was their only child. Tansen उनका इकलौता बच्चा था। It is said that he was a naughty child. ऐसा कहा जाता है कि तानसेन बहुत ही शरारती बच्चा था। Often he ran away to play in the forest and soon learned to imitate perfectly the calls of birds and animals. वो खेलने के लिए जंगल में भाग जाया करता था और बहुत ही जल्दी उसने जंगलों की चिड़िया और वहाँ के जानवरों की आवाज़ों को आवाज़ों की नकल निकालना शुरू कर दिया था। A famous singer named Swami Haridas was travelling through the forest with his disciples. एक बहुत ही मशहूर गायक थे जिनका नाम था स्वामी हरिदास। एक दिन वो जंगल में से गुजर रहे थे अपने कुछ शिष्यों के साथ। डिसाइपल का मतलब होता है शिष्य। Tired, the group settled down to rest in a shady grove. और वो लोग जो वहाँ से निकल रहे थे जंगल में से, वो काफ़ी थक गए थे, तो उन्होंने सोचा थोड़ी देर के लिए पेड़ के नीचे लेट करके आराम कर लेते हैं। तानसेन ने उन्हें देख लिया। Strangers in the forest, he said to himself. उसने खुद से कहा कि अजनबी जंगल में। और फिर आगे उसने क्या सोचा, it will be fun to frighten them. उसने ये सोचा कि कितना मज़ा आएगा इनको डराने में। He hid behind a tree and roared like a tiger. Tansen पेड़ के पीछे छुप गए और उन्होंने बहुत ही तेज़ गुर्राया जैसे कि कोई बाघ हो। The little group of travelers scattered in fear, but Swami Haridas called them together. जो वहाँ के ट्रैवलर्स मतलब जो यात्री थे, वो जो पेड़ के नीचे आराम कर रहे थे, वो बहुत ज़्यादा घबरा गए। तो तभी उनके जो मास्टर थे स्वामी हरिदास, उन्होंने सबको बुलाया और उन्होंने कहा, don't be afraid, he said, tigers are not always dangerous, look, let us look for this one. और वो अपने जो भी डिसाइपल्स मतलब उनके शिष्य थे उनको बुला करके कहते हैं स्वामी हरिदास कि देखो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, सारे के सारे जो टाइगर्स होते हैं वो नुकसानदायक नहीं होते हैं, देखते हैं हम चलिए कि ये कैसा टाइगर है। Suddenly one of his men saw a small boy hiding behind a tree. There are no tigers here master, he said, only this naughty boy. उनमें से एक जो शिष्य था उसने पेड़ के पीछे एक बच्चे को छुपे हुए देख लिया। फिर उसने अपने जो गुरु थे उनको बताया कि यहाँ पे कोई टाइगर नहीं है बल्कि एक शरारती बच्चा है।
Swami Haridas did not punish him. He, wa- he went to Tansen's father and said, Your son is very naughty. He is also very talented. I think I can make him a good singer. Swami Haridas Tansen को तो स्वामी हरिदास ने मतलब तानसेन को कोई भी पनिशमेंट मतलब वही होता है ना कि कोई उसको डांटा वाटा नहीं और कुछ नहीं किया मगर वो उसके पेरेंट्स के पास गए तानसेन के और उनसे कहा कि आपका बच्चा जो है वो बहुत शरारती है और मगर ये कई तरीके की आवाज़ें निकाल सकता है, ये बहुत टैलेंटेड है और मैं इसे एक बहुत ही अच्छा गायक बना सकता हूँ। Tansen was ten years old when he went away with Swami Haridas. He lived with him for eleven years learning music and became a great singer. तो तानसेन उस समय पर दस साल के थे जब वो स्वामी हरिदास के साथ चले गए और वो स्वामी हरिदास के साथ ग्यारह साल तक रहे और उन्होंने संगीत सीखा और वहाँ पर एक वो बहुत ही अच्छे सिंगर बन गए। About this time, his parents died. Mukundan Mishra's dying wish was that the Tansen should visit Muhammad Ghaus of Gwalior. और इन्हीं ग्यारह सालों के बीच में तानसेन के माता पिता की मृत्यु हो गई और उनके जो माता पिता थे, उनके पिता जो थे, उनकी आखिरी जो इच्छा थी वो ये थी कि तानसेन मुकुंदन मिश्रा मतलब सॉरी जो मुकुंदन मिश्रा थे तानसेन के पिताजी, उनकी आखिरी विश ये थी कि तानसेन मोहम्मद गौस ऑफ ग्वालियर से मिले। मोहम्मद गौस एक थे जो ग्वालियर में रहते थे, उनसे जाकर तानसेन मिले। Mukundan Mishra had long been devoted to him and often visited him. While living in Gwalior with Muhammad Ghaus, Tansen was often taken to the court of Rani Mriganayani, who was hers, who was a great musician herself. तो जो है तानसेन वो मोहम्मद गौस से जा कर के मिले और फिर उसके बाद जो मोहम्मद गौस थे वो एक रानी मृगनयनी के कोर्ट में जाया करते थे, तो उनके साथ ही तानसेन भी जाने लगे। There he met and married one of the ladies of the court, her name was Husaini. और तानसेन जब वहाँ पर जाया करते थे, वहाँ पर एक लेडी से मिले जिनका नाम था हुसैनी और तानसेन ने उनसे शादी कर ली। Husaini also become Swamidas disciple. और जो हुसैनी थी वो भी स्वामी हरिदास की शिष्या बन गई। Tansen and Husaini had five children who were all musical. और तानसेन और हुसैनी जो थी उनके पांच बच्चे हुए और वो सब भी गायक थे। Tansen had by this time become very famous. Sometime he sang before Emperor Akbar, who was so impressed by him that he insisted Tansen should join his court. Tansen इस समय तक मतलब 11 साल की शिक्षा जब उन्होंने प्राप्त कर ली थी, उसके बाद तानसेन काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हो गए थे और कभी-कभार वो एम्परर अकबर मतलब जो अकबर थे राजा, उनके कोर्ट में भी गाना गाया करते थे। और तानसेन से राजा अकबर ने कहा कि आप मेरा जो कोर्ट है उसको ज्वाइन कर लीजिए और कंटिन्यूसली यहाँ पर गाना गाया करिए। Tansen went to Akbar's court in 1556 and soon become a favourite of Emperor Akbar.
Would call upon Tansen to sing at any time during day or night. और तानसेन ने अकबर का जो कोर्ट होता है उसको ज्वाइन कर लिया 1556 में, और जैसे ही उन्होंने ज्वाइन किया वो अकबर जो थे उनके बहुत ज़्यादा फेवरेट बन गए तानसेन, और तानसेन की सिंगिंग अकबर सुना करते थे दिन और रात। Quite often he would just walk into Tansen's house to hear him practice. He also gave him many presents. Some of the courtiers become jealous of Tansen. तो जो थे तानसेन के, तानसेन तो अकबर के फेवरेट बन गए थे, तो कभी-कभी क्या करते थे, अकबर तानसेन के घर भी चले जाया करते थे उसको गाता हुआ सुनने के लिए, उसको बहुत सारे गिफ्ट्स और प्रेजेंट्स भी देते थे। तो बाकी जो कोर्ट वाले लोग थे, बाकी कोर्टियर्स जो थे, जो अकबर की कोर्ट में थे, वो तानसेन से बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा चिढ़ने लगे। We shall never be able to rest till until Tansen is ruined, they declared. One of the courtiers, Shaukat Mian, had a bright idea. और उन सारे कोर्टियर्स ने ये मतलब तरकीब लगाई कि चलो हम ऐसा कुछ करते हैं कि तानसेन को हम बर्बाद कर दें, और जब तक हम उसे बर्बाद नहीं कर देंगे तब तक हम चैन से नहीं बैठेंगे। और उसमें से एक थे शौकत मियान, उनको एक बहुत ही अच्छा आइडिया आया। Let us make him sing Raag Deepak, he said. How will that help us, asked another man. तो ये जो थे शौकत मियाँ, उन्होंने कहा कि हम जो है तानसेन उनसे कहते हैं कि वो राग दीपक गाएं। तो फिर एक और जो थे दूसरे कोर्टियर थे, उन्होंने कहा कि अगर हम उनको राग दीपक गाने के लिए कहेंगे भी तो ये हमारी किस तरह से हेल्प करेगा। फिर वो बताते हैं, if Raag Deepak is properly sung it makes the air so hot that the singer is burned into ashes. Tansen is a very good singer. If he sings Raag Deepak he will die and we will be rid of him. फिर वो शौकत मियाँ से बताते हैं कि जो राग दीपक होता है ना, अगर इसको अच्छे से गाया जाए तो जो सिंगर होता है इसको गाने वाला वो जल जाएगा, और तानसेन तो अच्छा सिंगर है ही, वो इसको अच्छे से गाएगा, वो जल जाएगा और हमें उससे छुटकारा मिल जाएगा। Shaukat Mian went to Akbar and said, we don't think Tansen is a great singer, let us test him. Tell him to sing Raag Deepak, only the greatest singers can sing it properly. तो शौकत मियान जो है वो अकबर के पास जाते हैं, वो कहते हैं कि हमें नहीं लगता है कि जो तानसेन है ना कि बहुत अच्छा सिंगर है ये, हमें ना इसका टेस्ट लेना चाहिए, और अगर ये उस टेस्ट में राग दीपक को अच्छे से गा पाया तो ठीक है, हम मान लेंगे कि वो बहुत अच्छा सिंगर है। फिर अकबर कहते हैं, of course he can sing it, Tansen can sing anything, Akbar said. Tansen तो को तो बड़ा पसंद था अकबर, वो कहते हैं, सॉरी अकबर को तो तानसेन बहुत ज़्यादा पसंद थे, तो वो कहते हैं कि हाँ तानसेन बहुत अच्छे सिंगर हैं और वो जो भी राग आप कहेंगे गाने के लिए वो गा देंगे। Tansen was afraid but could not disobey the king. Very well my lord, he said, but give me time to prepare myself.
Tansen went home. इस बात को सुनकर तानसेन को तो बड़ा डर लग गया, मगर वो जो थे किंग को मना भी नहीं कर सकते थे। और फिर वो थोड़ा सा अकबर से टाइम मांगते हैं, वो कहते हैं कि मुझे इसको राग को तैयार करने के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए, और ऐसा कहकर तानसेन घर चले गए। He had never been more dis downcast and unhappy. I can sing the rag, he told his wife, but the heat it gives off will not only set the lamps alight, but it will also burn me to ashes. फिर वो फिर वो जब घर जाते हैं वो अपनी वाइफ को बताते हैं कि मैं राग दीपक गा सकता हूँ, मगर अगर मैं राग दीपक गाऊँगा तो आसपास जितनी भी लैम्प्स हैं, मशाले हैं, वो सारी जल जाएंगी और उसकी जो गर्मी होगी इस राग दीपक की गर्मी से मैं जल कर मर जाऊँगा। आगे है Then he had an idea, if someone sings Rag Megha at the same time and sing it properly, it will bring rain. Perhaps our daughter Saraswati and her friend Rupvati could do it, he said. फिर उसको आइडिया आता है कि अगर राग दीपक के साथ ही साथ राग मेघ भी गाया जाए बिल्कुल सही तरीके से, तो राग मेघ के गाने से बारिश हो जाएगी और जैसे ही बारिश होगी तो वो जो आग जली होगी राग दीपक से वो बुझ जाएगी। और उसे ऐसा लगता है कि उसकी बेटी सरस्वती और सरस्वती की जो दोस्त होती है रूपवती, वो इसको सही गा सकते हैं। He taught the two girls to sing Raag Megh. They practiced night and day for two weeks. Tansen told them, you must wait till the lamps start burning and then you start singing. तो क्या तानसेन क्या करते हैं, उन दोनों लड़कियों को राग मेघ अच्छे से सिखाते हैं। वो दिन रात प्रैक्टिस करती हैं दो हफ्ते तक, और तानसेन उनसे कहते हैं कि जैसे ही लैम्प जो है वो जलना स्टार्ट हो जाएंगे उसी टाइम पे तुमको अपना गाना शुरू करना है। The legend goes that on the appointed day the whole town assembled to hear Tansen sing Raag Deepak. When he began to sing the air became warm. और ऐसा मान्यताएं हैं और ऐसा कहा जाता है, the legend said, कि उस दिन पूरा का पूरा शहर वहाँ पर उमड़ गया तानसेन को राग दीपक गाते हुए सुनने के लिए। और जैसे ही तानसेन ने राग दीपक गाना शुरू किया तभी हवा बहुत ज़्यादा गर्म हो गई। Soon people in the audience were bathed in perspiration. The leaves on the trees dried up and fell on the ground as the music continued. Birds fell dead because of the heat and the water in the rivers began to boil. तो इस इसमें ऐसा होता है कि जैसे ही वो राग दीपक गाना शुरू करते हैं तभी लोगों को पसीना आने लगता है, पेड़ों पे से जो होती हैं पत्तियाँ वो झड़कर सूखी होकर नीचे गिरने लगती हैं और जो चिड़ियाँ होती हैं वो मरने लगती हैं गर्मी की वजह से, नदियों का पानी सूखने लगता है और बहुत ज़्यादा गर्म होने लगता है। People cried out in terror as flames shot up out of nowhere and lighted the lamps.
लोग जो होते हैं वो घबराहट के मारे चिल्लाने लगते हैं और जो लैंप होते हैं वो जलने लगते हैं। At once Saraswati and Rupavati began to sing Raag Megh. और जैसे ही सरस्वती और रूपवती लैम्प्स को चलता हुआ देखते हैं वो राग मेघ गाना शुरू कर देते हैं। The sky clouded over and the rain came down. Tansen was saved. The story goes that he was very ill after this and Akbar was very sorry that he had caused him so much suffering. और फिर जैसे ही राग मेघ गाया जाता है तभी बादल आ जाते हैं, बारिश होने लगती है और तानसेन बच जाता है। फिर इस जो पूरा इंसिडेंस होता है इसके बाद तानसेन की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। इस बात से अकबर को बहुत बुरा लगता है कि उसके कहने की वजह से और तानसेन की ये हालत हुई है। He punished Tansen's enemies. When Tansen got well the entire city rejoiced. तो जो अकबर होते हैं वो तानसेन के जो एनिमी होते हैं, वो जो कोर्टियर्स वगैरह जो राजा से कहते हैं कि तानसेन को राग गाना चाहिए, उनको जो है अकबर बहुत ज़्यादा पनिशमेंट देते हैं और फिर कुछ टाइम बाद तानसेन ठीक हो जाते हैं तो फिर पूरा शहर बहुत खुश होता है। Tansen remained Akbar court singer till eighteen till 1585 when he died. और तानसेन जो है वो अकबर के कोर्ट के सिंगर तब तक बने रहते हैं जब तक उनकी डेथ नहीं होती 1585 में। He compose several new raags. और जो तानसेन होते हैं उन्होंने बहुत सारे नए राग भी बनाए। Tansen tomb is in Gwalior. It is a place of pilgrimage for musicians. और जो तानसेन की जो कब्र है वो ग्वालियर में है और बहुत सारे जो गायक हैं उनके लिए एक तीर्थ स्थान जैसा है। सो, हो गया हमारा चैप्टर कंप्लीट। Thank.